यह है दोस्तों मोटोरोला का latest phone Moto G thirty four जो बहुत ज़्यादा वायरल हो रहा है और ग्यारह हज़ार का आपको मिलता है ये। तो मोटोरोला का काफ़ी पॉपुलर स्मार्टफोन बन रहा है ये दोस्तों, काफ़ी बढ़िया आपको मिल जाता है सिर्फ ग्यारह हज़ार के बजट में। लेकिन अभी थोड़े टाइम पहले मोटोरोला ने अपना लेटेस्ट फ़ोन अभी एक और लॉन्च किया था दोस्तों, Moto G54। ये जी थर्टी फोर है, वो G54 जो आपको मिलता है इससे तीन हज़ार महंगा, चौदह हज़ार का। तो इस वीडियो में मैं दोनों में कंपैरिजन करके आपको बताऊंगा कि आपको G54 लेना चाहिए फोर्टीन थाउजेंड में, चौदह हज़ार में, या आपको तीन हज़ार बचा के इसको लेना चाहिए। तो दोस्तों वीडियो एंड तक जरूर देखिएगा और एक लाइक ज़रूर कर दीजिए वीडियो को। तो इसके अंदर दोस्तों आपको डिज़ाइन तो कुछ इस तरीके से मिल जाता है, ग्रीन कलर में ये इस तरीके का लुक देता है दोस्तों। और दोस्तों इसके अंदर आपको जो है फिफ्टी एम पी का मेन कैमरा दिया गया है। Moto G54 के अंदर जो है डिज़ाइन कुछ इस तरीके से मिल जाता है, आप देख सकते हैं लेफ्ट साइड पर। और जो है उसके अंदर भी आपको फिफ्टी एम पी का मेन कैमरा मिलता है, लेकिन ओ I S के साथ। तो कैमरे की जो परफॉर्मेंस है दोस्तों आपको G54 में ज़्यादा बढ़िया मिल जाएगी इस जी थर्टी फोर से। इसके अलावा दोस्तों इसके अंदर आपको लेदर फिनिश में डिज़ाइन दिया गया है इस तरीके से। तो पहला फ़र्क तो दोस्तों आपको रेट में मिल जाता है, दूसरा कैमरे में फ़र्क है। इसके अंदर भी दोस्तों आपको Moto G34 के अंदर फाइव जी का सपोर्ट मिलता है, ये भी फाइव जी फ़ोन है, वो भी फाइव जी फ़ोन है। नीचे की तरफ हेडफोन जैक इसमें भी आपको मिल जाता है, उसके अंदर भी है। इसके अलावा दोस्तों फिंगरप्रिंट स्कैनर इसमें भी आपको साइड में दिया गया है पावर के बटन के अंदर, ऐसे ही आपको G54 में देखने को मिलता है साइड में पावर के बटन में। इसके अलावा दोस्तों बात करें डिस्प्ले के बारे में, तो इसके अंदर तो आपको I P S H D plus display दी गई है। तो डिस्प्ले आपको जो है इसमें एच डी प्लस मिलती है, इस चीज़ की इसके अंदर कमी है। और इसकी ब्राइटनेस मैं बिल्कुल फुल कर देता हूँ ताकि आपको क्वालिटी रियलिटी में पता चल जाए कैसी है इसकी। तो कलर्स वगैरह तो बहुत बढ़िया है, इसके ब्राइटनेस भी काफ़ी अच्छी है, कोई दिक्कत नहीं होगी, लेकिन एच डी प्लस डिस्प्ले है तो ये चीज़ आपको जो है दोस्तों G54 में देखने को नहीं मिलती, उसके अंदर आपको full H D plus display दी गई है। तो डिस्प्ले के अंदर आपको फ़र्क मिल जाता है। इसके अंदर भी आपको डिस्प्ले में वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट दिया गया है, उसके अंदर भी वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट है। तो स्मूथनेस आपको इसमें दोनों में ही मतलब काफ़ी बढ़िया मिल जाती है। तो इस चीज़ में दोस्तों जी थर्टी फोर भी बढ़िया है क्योंकि प्राइस कम है और रिफ्रेश रेट काफ़ी बढ़िया है, लेकिन display full H D plus नहीं है, तो इस चीज़ का आपको फ़र्क मिलेगा। तो दोस्तों डिस्प्ले के अंदर जो है थोड़ा क्वालिटी की वजह से G54 इससे ज़्यादा बेटर है। बाकी दोस्तों डिस्प्ले का डिज़ाइन इसमें भी पंच होल कैमरे वाला मिलता है, G54 के अंदर भी आपको जो है पंच होल कैमरे वाला डिज़ाइन मिलता है, तो इस चीज़ में आपको मेजर फ़र्क नहीं मिलता, इस चीज़ में दोनों एक जैसे हैं। बात करें दोस्तों रैम और स्टोरेज को लेकर, तो ग्यारह हज़ार में Moto G34 इसके अंदर तो आपको मिलती है दोस्तों चार जी बी रैम एक सौ अट्ठाईस जी बी स्टोरेज, और चौदह हज़ार में उसमें आपको मिलती है आठ जी बी रैम एक सौ अट्ठाईस जी बी इंटरनल स्टोरेज। तो चार जी बी रैम उसके अंदर आपको ज़्यादा मिल जाती है इससे, तो चार जी बी चार जी बी रैम का जो है दोस्तों आपको जो डिफरेंस देखने को मिल जाता है। तो रैम के अंदर डिफरेंस है, प्राइस में तीन हज़ार का फ़र्क है, कैमरे में वो ज़्यादा बेटर मिल जाता है। और दोस्तों डिस्प्ले उसके अंदर आपको फुल एच डी प्लस दी गई है, जो कि इसके अंदर आपको देखने को नहीं मिलती। बात करें अब दोस्तों बैटरी के बारे में, तो इसके अंदर आपको मिलती है पाँच हज़ार एम एच की बैटरी। तो बैटरी बैकअप इसके अंदर आपको एक दिन का आराम से मिल जाएगा। और जो है दोस्तों उसके अंदर आपको मिलती है छः हज़ार एम एच की बैटरी। तो बैटरी बैकअप उसके अंदर आपको और भी ज़्यादा इससे बेटर मिल जाएगा। वैसे मुझे इसका बैटरी बैकअप जो है ना नॉर्मल टाइप का ही लगा, इतना ज़्यादा बढ़िया नहीं लगा, मतलब कि बहुत ही ज़्यादा बढ़िया हो ना, बहुत ज़्यादा बेकार है ना बहुत ज़्यादा बढ़िया, मतलब मिडल टाइप का आपको मिलता है, बीच में देखने को मिलता है, ऐसा नहीं है कि बहुत ज़्यादा बढ़िया हो, तो वो चीज़ देखने को नहीं मिलती। वो चीज़ आपको जो है G54 में इससे ज़्यादा बेटर मिल जाती है। तो एक दिन का नॉर्मल बैटरी बैकअप तो इसके अंदर आपको मिल जाएगा, लेकिन इतना ज़्यादा भी बढ़िया देखने को नहीं मिलता कि बहुत ही ज़्यादा बढ़िया हो, तो उस चीज़ में जो है G54 आपको इससे और ज़्यादा बेटर मिलता है।
बाकी इसके अंदर आपको एंड्रॉइड का फोर्टीन वर्जन दिया गया है, ये चीज़ काफ़ी बढ़िया है। और दोस्तों जी फिफ्टी फोर के अंदर आपको जो प्रोसेसर मिलता है, इसके अंदर जो मिलता है उसके बारे में बात करें तो इसके अंदर आपको दिया गया है ग्यारह हज़ार में दोस्तों जी थर्टी फोर में स्नैपड्रैगन सिक्स नाइन्टी फाइव तो इसके अंदर आपको परफॉर्मेंस काफ़ी बढ़िया मिल जाती है। और जी फिफ्टी फोर के अंदर आपको दिया गया है दोस्तों मीडियाटेक का डायमेंसिटी सेवन ज़ीरो टू ज़ीरो तो परफॉर्मेंस आपको उसके अंदर भी काफ़ी बढ़िया मिल जाती है। इससे और थोड़ी बैटरी देखने को मिलती है जी फिफ्टी फोर में परफॉर्मेंस उसके अंदर आपको जो है दोस्तों और ज़्यादा बेटर परफॉर्मेंस मिल जाती है इससे। बाकी नॉर्मल यूज़ के अंदर ये भी बहुत बढ़िया सा काम करता है, गेमिंग वगैरह इसमें भी काफ़ी बढ़िया आपको देखने को मिल जाएगी इसके रेट को देखते हुए। लेकिन अगर एक चूज़ करना हो इन दोनों में जो ज़्यादा बढ़िया है दोस्तों प्रोसेसर को लेकर तो वो जी फिफ्टी फोर ही है, इससे ज़्यादा बेटर है। तो दोस्तों इसके अलावा जो है बात करें इन दोनों फ़ोन्स के अंदर आपको जो और दूसरे Features मिलते हैं वो सिमिलर टाइप के मिल जाते हैं। तो design, camera, battery, processor, performance हर चीज़ जो है दोस्तों दोनों के अंदर काफ़ी बढ़िया है प्राइस के हिसाब से। लेकिन जी थर्टी फोर से जी फिफ्टी फोर आपको जो है तीन चार चीज़ों में और ज़्यादा बेटर मिलता है क्वालिटी में। एक तो जी फिफ्टी फोर के अंदर आपको जो है दोस्तों कैमरा ज़्यादा अच्छा दिया गया है, दूसरा उसके अंदर आपको चार जी बी रैम ज़्यादा मिल जाती है, तीसरा उसके अंदर आपको जो है दोस्तों परफॉर्मेंस ज़्यादा अच्छी मिल जाएगी, चौथा उसके अंदर आपको डिस्प्ले जो है फुल एच डी प्लस मिल जाती है, पाँचों उसके अंदर आपको रैम ज़्यादा दी गई है और दोस्तों छठी खूबी है उसके अंदर आपको बैटरी ज़्यादा अच्छी दी गई है इससे। तो देखा जाए तो दोस्तों छः सात खूबी उसमें और ज़्यादा बेटर है क्वालिटी वाइज। तो मैं आपसे यही कहूँगा अगर आपका बजट बढ़ सकता है दोस्तों आप जो है चौदह हज़ार तक जा सकते हैं, तो आप जो है Moto G34 ना लेके ग्यारह हज़ार में इसको ना लेके पंद्रह चौदह हज़ार में जो है ना दोस्तों जी फिफ्टी फोर अगर आप खरीद लें तो वो आपके लिए क्वालिटी वाइज और ज़्यादा बढ़िया रहेगा। हालांकि दोनों ही फाइव जी फ़ोन है, परफॉर्मेंस इसमें भी बढ़िया है, डिस्प्ले के कलर्स वगैरह इसमें भी अच्छे हैं, यूज़र इंटरफेस बहुत कमाल का है, लेकिन वो क्वालिटी में कुछ चीज़ों में और ज़्यादा बढ़िया है, पाँच छः चीज़ें उसमें और ज़्यादा अच्छी हैं तो वो और ज़्यादा बेटर है दोस्तों। आप बताइएगा फिर भी कमेंट करके दोस्तों आपको जी थर्टी फोर ज़्यादा अच्छा लगता है या जी फिफ्टी फोर, कमेंट करके आप मुझे ज़रूर बताइएगा। वैसा दोस्तों मुझे जो है ना मतलब जी फिफ्टी फोर ही ज़्यादा पसंद आया, आप ज़रूर बताइएगा। वीडियो दोस्तों अगर आपको अच्छी लगी तो उसको एक लाइक करके ज़रूर जाइएगा। चैनल पर आप नए हैं सब्सक्राइब नहीं कर रखा तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए ताकि नई वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। हेल्पफुल लगी वीडियो तो अपने दोस्तों के साथ इसको शेयर ज़रूर करिएगा व्हाट्सएप और फेसबुक पर। चलिए मिलते हैं दोस्तों अगली वीडियो में। बाकी अगर आपको किसी का कंपेरिजन देखना है इस फ़ोन का या दूसरे फ़ोन का किसी भी अपने पसंद के फ़ोन के साथ तो कमेंट में बता दिएगा, मैं पूरी कोशिश करूँगा आपकी पसंद की वीडियो जल्दी लेकर आने की। चलिए मिलते हैं दोस्तों अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।